एक गुब्बारे वाला गुब्बारे बेचकर जीवन यापन करता था। बच्चों को लुभाने के लिए वह तरह तरह के गुब्बारे रखता, लाल, पीले, हरे, नीले। और जब कभी उसे लगता कि बिक्री कम हो रही है, वह झट से एक गुब्बारा हवा में छोड़ देता, जिसे उड़ता देखकर बच्चे खुश हो जाते और गुब्बारे खरीदने के लिए पहुँच जाते। इसी तरह एक दिन वह मेले में गुब्बारे बेच रहा था और बिक्री बढ़ाने के लिए बीच बीच में गुब्बारे उड़ा रहा था। पास ही खड़ा एक छोटा बच्चा ये सब बड़ी जिज्ञासा के साथ देख रहा था। इस बार जैसे ही गुब्बारे वाले ने एक सफ़ेद गुब्बारा उड़ाया, वह तुरंत उसके पास पहुँचा और मासूमियत से बोला, अगर आप ये काला गुब्बारा छोड़ेंगे तो क्या वो भी ऊपर जाएगा? गुब्बारे वाले ने थोड़े अचरज के साथ उसे देखा और बोला, हाँ, बिल्कुल जाएगा बेटे। गुब्बारे का ऊपर जाना इस बात पर नहीं निर्भर करता है कि वो किस रंग का है, बल्कि इस पर निर्भर करता है कि उसके अंदर क्या है। इसी तरह जब हम अपनी प्राकृतिक बुद्धियों का स्वयं मूल्यांकन कर लें तो बैठे रहने से कुछ नहीं मिलेगा। जैसा कि हमने शुरू में लर्निंग आउटकम्स के परिचय में जाना, प्रकृति और पोषण दोनों साथ पनपते हैं। तो अपनी मल्टीपल इंटेलिजेंसेस को प्रोत्साहित कर आगे बढ़ने की ज़िम्मेदारी सिर्फ़ हमारी है। अन्य संगी साथी तो इसमें केवल हमारी सहायता कर सकते हैं। श्रेय लेने के लिए हमें स्वयं श्रम करना पड़ेगा। इसी से जुड़ा है एक और स्वयं मूल्यांकन, Learning Styles या हमारी निजी सीखने की शैलियाँ। घबराइए नहीं, इस बार केवल नौ स्थितियाँ आपके सामने प्रस्तुत की जाएँगी और ये थोड़ी अलग प्रकार की प्रैक्टिकल यानी व्यवहारिक स्थितियाँ होंगी, जिनका आप कई बार यथार्थ में सामना करते होंगे। हर स्थिति को समझने के बाद तीन विकल्प वी, ए और के आपको दिए जाएँगे। स्थिति के अनुरूप और अपनी निजी चुनाव के मुताबिक आप इनमें से सात प्रकार से जवाब दे सकते हैं। आप रिस्पॉन्स शीट के Learning Styles वाले अनुभाग में देखेंगे कि प्रश्नों की श्रृंखला 73 से 81 तक है। हर बॉक्स या चौखट में तीन विकल्प वी, ए और के दिए गए हैं तथा अपना उत्तर देने के लिए गोलाकार। उदाहरण के लिए हम आपके सामने एक सैंपल दिखा रहे हैं, केवल एक वी, ए, के जो भी सही लगे। दूसरा, कोई भी दो जैसे वी और ए या वी और के या ए और के, क्योंकि हो सकता है कि परिभाषित स्थिति में आपकी प्रतिक्रिया दो तरह से होती है। तीनों वी भी, ए भी और के भी, जब आप तीनों विकल्पों का इस्तेमाल करते हैं। ध्यान रहे कि आपको सभी स्थितियों का सामना करना ही है और सब नौ प्रश्नों का जवाब देना है। पहले की तरह रिस्पॉन्स शीट में Learning Styles वाले अनुभाग या सेक्शन में अपनी पसंद पर अपना चिन्हांकन करें, गोलाकार को भरकर। सोच समझकर भरें। एक बार चिन्हांकन या निशान लगाने के बाद काट पीट या रद्द करने की अनुमति नहीं है। हर प्रश्न के लिए आपको 45 सेकंड का समय दिया जाएगा और स्वयं मूल्यांकन Learning Styles प्रश्नावली 6 मिनटों में पूरी हो जाएगी। इसके उपरांत आपको जोड़ लगाकर गिनती करनी है V, A और K की। इसे बेहतर समझने के लिए हम नमूने के लिए एक रिस्पॉन्स शीट लेते हैं जो कुछ इस तरह भरी गई है। अब हम पहले V का जोड़ करेंगे, जिनका चिन्हांकन को ऐसे है 73, 74, 75, 77 और 81 अथवा जोड़ हुआ 5, जिसे हम निर्धारित जगह पर लिखेंगे। इसी प्रकार A का जोड़ करेंगे 74, 76, 77, 78, 80 और 81, यानी जोड़ हुआ 6, इसे भी निर्धारित स्थान पर लिखेंगे। K की गिनती करेंगे 75, 76, 77 और 79, यानी चार बार, जो उपयुक्त स्थल पर लिखेंगे। तो हमारे जोड़ हुए V is equal to five, A is equal to six और K is equal to four. अब पहले की तरह लेकिन ज्यादा आसान आपका विक्ट्री स्टैंड प्रस्तुत है और आप इन्हें क्रम के मुताबिक प्रथम, द्वितीय और तृतीय पद दे सकते हैं। हमारे उदाहरण में श्रेणीबद्ध प्रथम A is equal to six, द्वितीय V is equal to five और तृतीय K is equal to four. हो सकता है आपके केस में कोई ड्रॉ यानी बराबरी भी हो। अब स्थिति और उससे जुड़े विकल्प कैसे होंगे उससे भी आपको परिचित करा दें। हम नौ स्थितियों में से पहली ही आपके सामने रखते हैं क्योंकि कोई रहस्य वाली बात नहीं है।
कई बार शब्द विन्यास या वर्तनी या स्पेलिंग करते समय थोड़ी मानसिक गड़बड़ी हो जाती है और ऐसी स्थिति में उसका समाधान करने के लिए हम इनमें से कोई एक या दो या तीन युक्तियों का सहारा लेते हैं। इसके लिए हम शब्द लेते हैं independent I N D E P E N D E N T. तो जैसे हम पहले समझा चुके हैं, आपके समक्ष हम ये तीन विकल्प दे रहे हैं। वी, मैं शब्द देखने की कोशिश करता हूं। अब आप या तो डिक्शनरी का प्रयोग करेंगे या उसके अभाव में अपने मानसिक पटल पर जोर देंगे कि वह शब्द कैसा दिखता है वर्णों के क्रमानुसार। इधर शायद आपको ध्यान आ जाएगा कि शब्द में सारे स्वर या वावल केवल ई है। ए, मैं शब्द का उच्चारण या स्वर शास्त्र का उपयोग करता हूं। तो दूसरी तरकीब हो सकती है उच्चारण या फोनेटिक्स को इस्तेमाल करना। तो हम शब्द को मानसिक आधार पर टुकड़े करेंगे। एन डी पेन डेंट, और शायद स्पेलिंग सही हो जाए, इंडिपेंडेंट। के, मैं विभिन्न शब्द विकल्प लिखता हूं। यहां आप अलग-अलग ढंग से शब्द को लिखकर देखेंगे और जो उचित लगे उसे मान्यता दे देंगे। आमतौर पर हम यही युक्तियां इस्तेमाल करते हैं। आपको पूरी स्वतंत्रता है कि आप इनमें से किसी एक या कोई भी दो या फिर तीनों का चयन कर अपना उत्तर रिस्पॉन्स शीट में निशानबद्ध करें। इसी तरह सारी नौ स्थितियां आपके सामने पेश की जाएंगी। याद रहे कि यह सेल्फ असेसमेंट या स्वयं मूल्यांकन बुनियादी तौर पर केवल गुणात्मक है तथा मात्रात्मक नहीं है। यह केवल आपका ध्यान हमारी निजी सीखने की शैलियों की तरफ केंद्रित करने के लिए एक आनुभविक या अनुभवजन्य जांच है। इसके बाद हम आपको सीखने की शैलियों से परिचित कराएंगे। आशा है आपको यह प्रक्रिया पूरी तरह से समझ आ गई होगी। अपनी शैली के मुताबिक अब हमारा ट्रैफिक सिग्नल प्रस्तुत है। याद रहे कि इस समय वो लाल रंग दर्शा रहा है। अगर प्रश्नावली से संबंधित आप किसी भी मामले में बिल्कुल स्पष्ट होना चाहते हैं तो अपने फैसिलिटेटर या इस स्वयं मूल्यांकन के जिम्मेदार प्रभारी से तुरंत पूछें। अगर सब स्पष्ट है तो हरी बत्ती दिखाते ही यह स्वयं मूल्यांकन शुरू हो जाएगा। ध्यान रहे कि बीच में किसी प्रकार की रोक-टोक, आपसी वार्तालाप, शोर शराबा अथवा अशांति और उपद्रव की अनुमति नहीं है। धन्यवाद।